बारत का पडूस्ती मुल्क पाकिस्तान एकोनोमिक फ्रेंट पर कई जुनोतियों से जूज रहा है वहां का विदेशी मुद्रा भंडार तेजी से खाली हो रहा है कई मुल्कों से कर्ज लेने के बावजूद वहां के आलात बहुत खराब है और आस्मान चुदी महंगाई लोगों की कमर तोड़ रही है कैसे पाकिस्तान इस भंवर से निकल पाएगा या क्या वहां हालात श्रिलंगा जैसे हो जाएंगे इसे की बात कवर स्टोरी में और एक्सपर्ट्स के मताबिक शाबार शरीफ सरकार देश को इस हालात से बाहर निकलने के लिए ठोस कदम ना उठाकर पॉपिलिस्ट मेजर्स ले रही है जिससे संकट और गहराने की आशंका बढ़ती जा रही है लेकिन पाकिस्तान में ऐसे हालात पैदा ही क्यों हुए देखें इसलामाबाद से बेबी से समादाता शुमाला जाफरी की रिपोर्ट पोईटा के गुल मुहमद अपने च्छे बच्चों के साथ पुर्बत की जिन्दगी गुजार रही है वो कहते हैं मुश्किल है तो पहले भी बहुत थी पर अब होने वाली महंगाई ने दाल रोटी भी चीन ली है एक दाल एक चावाले जो पहले साथ रुपे हमें सतर में में तीस रुपे बिकते थे अभी वह भी 120-130-500 रुपे हो गया पाकिसान में ये घरगर की कहानी है कहीं लोट शेडिंग के खिलाफ विरूद हो रहा है तो कहीं आटे का बहरान है और कहीं बिजली और गैस के बढ़ते हुए बिलों ने लोगों के लिए कटनाईयां पैदा कर दी है इस सारे संकट में सरकार अक्षम दिखाई देती है और इमरान खान दिन रात पाकिसान के डिफॉल्ट होने की चितावनी दे रहे हैं एक तरफ बेरोजगारी और दूसी तरफ महिंगाई और मजीद और महिंगाई ये जो कॉम्बिनेशन है ये बड़ा खतरनाक है इस पुल्क के लिए क्यों खतरनाक है सिरी लंका में इसी तरह का सिनारियो हुआ था अगर ये अबादी के अंदर इसी तरह का इंतशार शुरू हो गया जो सिरी लंका में था मैं ये आपको मुझे अफसोर से कहना कोई कंट्रोल नहीं कर सकेगा पाकिसान की अर्थ विवस्ता बहुत हद तक इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड और चीन, साओधी अरब और यूए जैसे दोस्त मुलकों के सहयोग पर आश्रित है IMF की तरफ से कर्जे के अगले प्रोग्राम पर क्लारिटी ना होने की वज़ा से ही नौबत यहां तक पहुँची है कि पाकिसान के फॉरंड रिजर्व्स पांच अरब डॉलर से भी कम रह गए हैं और इसके खजाने में सिरफ कुछी हफ़तों की इंपोर्ट्स के डॉलर्स बचे हैं विशले शक मानते हैं कि पाकिस्तान का डिफॉल्ट रिस्क बहुत बढ़ चुका है लेकिन सरकार कोई और ही कहानी सुना रही है और इसके अलावा कोई साड़े तीन बिलियन के क्रीब जो है वो मल्टी लेटरल के लोन्स है और दूसरे लोन्स है जो हमें वापस करने बहुत सारे एनलिस्ट जो जो इसके उपर कमेंटरी कर रहे हैं और मन्फी किसम का एक इंप्रेशन दे रहे हैं वो ठीक नहीं है और डेट री पेमिंट की सुर्टे आल पूरी तरह हमारे कंट्रोल में और इन्शाला हम आने वाली पेमिंट्स को भी ऑन टाइम पूरा करेंगे पिछले साल आने वली बार ने भी आर्थिक मंदी में इजाफा किया हाल ही में जिनीवा में एक अंतर राष्ट्रे कांफरंस में पाकिसान के लिए तकरीबन दस अरब डॉलर के प्रॉजेक्ट लोन्स का वादा किया गया लेकिन इन वादों को पूरा होने में काफी वक्त लग सकता है आर्जी तोर पर आर्थिक स्थिती संभालने के लिए परदानमंत्री शेबास शेरीफ ने यूएई का दौरा भी किया जहां से उन्हें दो अरब डॉलर कर्स का रोल ओवर जबकि एक अरब डॉलर निया कर्सा मिला सरकार की तसलियों के बावजूद आईएमेफ की तरफ से अगला प्रोग्राम मिलने की कोई कमिट्मेंट नहीं मिल पा रही जिसकी बड़ी वजा है इसकी कड़ी शर्तें जो कहती हैं कि जनता को दी हुई सबसिडीज को वापस लिया जाए और नए टेक्स लगाए जाएं एक ऐसा फैसला जिसका बोज शेहबास शेरीफ की पहले ही से कमजोर सरकार उठाने के काबिल नहीं और जिसकी कीमत उन्हें अगले इलेक्शन में अदा करना पड़ सकती है शुमाईला जाफरी बीबीसी न्यूस इसलामबाद तो क्या पाकिस्तान पर वाकई दिवालिया होने का खत्रा मंड़ा रहा है यहीं समझने के लिए शुमाईला जाफरी ने बात की इसलामबाद में मौझूद आर्थिक मामलों के जानकार साकिब शेराने से अब पाकिस्तान के हालात मेशित के अबिस्टी काफी संजीदा है और इस तरफ पाकिस्तान बढ़ रहा है क्योंकि जो फॉर्डन एक्शेंड रिजर्व्स हैं या जो जरे मुबादला के सब खायर हैं पाकिस्तान के वो तकरीबन इस पेस पे जो पाकिस्तान ने अभी सारी रोकी हुई इंपोर्ट्स और कैपिटल कंट्रोल्स दगाए हुए इस पेस पे तकरीबन चार महीने मैकसिमम तीन से चार महीने और लास्ट कर सकते हैं तो अगर आएमेफ के साथ इतने इस अरसे में डील नहीं हुई पाकिस्तान की तो फिर पाकिस्तान डीफॉल्ट की तरफ ज़रूर जाएगा तो अभी पाकिस्तान क्या एड्मिस्टेटिव मायर्स लिये हुए हैं डॉलर को और रिजर्व को कंट्रोल करने के लिए की पाकिस्तान में वसी पहिमाने पे एक वाइड रेंजिंग जो हैं इंपोर्ट पेमेंट्स को रोका हुए एंपोर्ट को तो बहुत सारी जो इंपोर्टर्स थे हैं वो अपने LCS नहीं खोल पारे हैं यानि के बाहर से वो चीजें मंगवान नहीं पारे हैं, अलावनी इनको के डॉलर्स ताके बाहर से बाहर ना चाहें पाकिस्तान से फिर इसके इलावा capital controls हैं यानि के जो companies यहां बाहर की काम कर रही हैं उनकी payments अगर बाहर उनोंने भेजनी हैं, अपने profits हैं, dividends हैं, royalty की payments हैं, franchise fees हैं, यह सारा कुछ रुका हुए है यह हलात इस हद तक पहुँचे कैसे हैं? हम सिर्फ बाहर की जो environment है उसका शिकार नहीं है, यह हमारी internal policies का भी बहुत बड़ा इसमें ताखिल है और सिर्फ इस हकूमत की नहीं, पीछली कई हकूमतों की में IMF के साथ मामला क्यूं तैय नहीं बार है? ज्यादा तर यह सियासत की नजर हुआ हुए है, इस हकूमत के लिए एक जब यह आये तो इनोंने कुछ जो इक्तामाद शुरूर में करने पड़ें को पेट्रोलियूम की प्राइस बढ़ाई पाकिस्तान में बहुत आपको पता है बड़ 50% बढ़ी फिर इलेक्रिसिटी की प्राइस बढ़ाई तो यह हकूमत जो है फिर क्या प्लिटिकली इसको इतनी फिर जाहर बात है मार पढ़ना शुरू हो गई, कृटिसिसम हुई तो और जो मजीद एक्दामात लेने हैं, आईमेफ प्रोग्राम को बहुत करने के लिए जो प्राइर आक्शन्द उनकी, वो पहले राउंड से भी ज्यादा तक्लिफते हैं, मतलब पेट्रोलियूम प्राइस की उपर अब सेल्स टैक्स लगाना है, गैस की प्राइस में बहुत अगर हम आईमेफ को कन्विंस नहीं कर पाते हैं और वापस प्रोग्राम में नहीं जा पाते हैं आईमेफ जो अदाएगिया हो रही है जून के बाद डेट पेइमेंट्स की, वो भी हमें डिफॉल्ट करने पढ़ेंगी और इंपोर्ट के लिए पाकिसान, जैसे स्री लंका के साथ हुआ, पिछले साल मार्च के बाद, आहिसा अईसा बदरीज उनके पास ना खुराक के लिए, फूड के लिए, एसेंशल आइटम्स के लिए, मेडिसन के लिए, या इवन ना पेट्रोलियूम के लिए, उनके पास पैसे नहीं थे, इंपोर्ट करने के लिए, तो